दोस्तों RS aagarwal का क्वेश्चन बन रहा है या फिर नहीं? यार RS aagarwal भी बनाया करो। चलो तो फिर नहीं बन रहा है तो मैं तुम्हारा हेल्प कर देता हूँ। यार आज मैं तुम्हें ऐसा तरीका सिखाने वाला हूँ जिससे कि तुम RS aagarwal के एक एक क्वेश्चन को अच्छे से बना सकते हो, वो भी कम टाइम में। सिर्फ तीन स्टेप सीखना है और ये तीनों स्टेप बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इन स्टेप को फॉलो कर लो, उसके बाद तो सब तुम बना लोगे। यार अगर पूरा फ़ायदा उठाना चाहते हो तो वीडियो को एकदम स्किप मत करना, बढ़िया से एंड तक देख लेना। एंड में तुम्हारे लिए एक बड़ा surprise है, देख लेना। लो फिर 1st step में बढ़ते हैं। देखो भाई हमारा प्रॉब्लम क्या रहता है, RS aagarwal का नाम सुनते ही दिमाग झनक जाता है कि यार RS aagarwal क्वेश्चन तो टफ होगा, बस यही दिमाग में आ जाता है। RS aagarwal का क्वेश्चन को ही मैं अगर Ncert का क्वेश्चन है कह के तुम्हें कॉपी में दे दूँ ना तो तुम बना लोगे, लेकिन RS aagarwal का क्वेश्चन है कह के नाम सुनते ही आदमी लोग का हालत पंचर हो जाता है। यार तुम अपने आप पर शक क्यों करते हो? तुम RS aagarwal का क्वेश्चन बना नहीं सकते, क्या बात करते हो? तुम सब बना सकते हो। तो सबसे पहला स्टेप यही है कि कभी भी तुम कोई भी क्वेश्चन बनाना तो दिमाग में हमेशा पॉजिटिव थिंकिंग रहना रखना कि मैं ये क्वेश्चन बना सकता हूँ। एक कॉन्फिडेंस होना चाहिए, ओवर कॉन्फिडेंस नहीं, कॉन्फिडेंस होना चाहिए। यार 2nd step मेन है, इसलिए इसे ध्यान से देखना। हम में से अधिक लोगों का यही आदत रहता है कि टाइम बचाने के चक्कर में हम लोग सीधे एक्सरसाइज में कूद जाते हैं, क्वेश्चन बनाना चालू करते हैं, वही हार्डली चार पाँच क्वेश्चन बनता है, उसके बाद अटक जाते हैं, पता ही नहीं चलता है कि इसे कैसे बनाएंगे। उसके बाद फिर वापस पेज पलटते हैं कि कैसे बनाएंगे यार, एग्जाम्पल देखते हैं, थ्योरी देखते हैं, क्या क्या देखते हैं, उसके बाद और बनाने लग जाते हैं, और नहीं बनता और फंस जाते हैं, तो फिर वैसा ही करते हैं। यार ये गलत तरीका है, ऐसे में तुम्हारा टाइम बचेगा नहीं, तुम्हारा टाइम ज़्यादा खर्चा होगा। सही तरीका मैं अभी बता रहा हूँ। देखो भाई, अगर तुम्हारे पास अभी काफ़ी टाइम है तो किताब को ध्यान से पढ़ो, इंट्रोडक्शन सब भी पढ़ो। अगर तुम्हारे पास टाइम कम है तो उस चैप्टर का मेन मेन चीज़ में फोकस। भाई ये मेन मेन चीज़ क्या होता है? <laughs> यार इम्पोर्टेंट पॉइंट्स। अभी मैं किताब उठाकर भी तुम्हें मैं दिखाने वाला हूँ। कौन सा क्लास का किताब उठाऊँ? क्लास नाइन्थ का ही उठा लेता हूँ। कुछ क्लास नाइन्थ के भी देख रहे होंगे, इसीलिए तुम तो पढ़े ही होगे क्लास नाइन्थ। तो क्लास नाइन्थ में एक चैप्टर है फैक्टराइजेशन, उसे ही उठा लिया। देखो भाई हम लोग क्या करते हैं, सीधे एक्सरसाइज में कूद जाते हैं। एक्सरसाइज से पहले ये सब इम्पोर्टेंट चीज़ नहीं दिखता है। यहाँ पर देख रहे हो, यहाँ कुछ कुछ फॉर्मूला लिखा हुआ है। ये सब फॉर्मूला को पढ़ने याद करने में कितना लगेगा? वही पाँच मिनट, चलो दस मिनट मान लेते हैं, दस मिनट लगेगा ये सब फॉर्मूला याद करने के लिए। उसके नीचे देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, कॉमन फैक्टर को निकाल करके फैक्टराइज कैसे करें, यही लिखा हुआ है। अब तुम जब ये सब चीज़ को पढ़ोगे नहीं तो आगे एक्सरसाइज में यही सब ना दिया हुआ है यार। तो ये सब चीज़ को पढ़ने के बाद ही तुम आगे बढ़ना। सबसे पहले मेथड को देखो कि कॉमन फैक्टर कैसे निकाला जाता है। नहीं समझ में आ रहा है, आगे बढ़ जाओ, एग्जाम्पल देख के तुम्हें समझ में आ जाएगा।
तुम स्टार्टिंग की एक एग्जाम्पल और बीच का एक एग्जाम्पल और लास्ट का एक एग्जाम्पल को देख लो, तीन एग्जाम्पल को देख लो, बस तुम ये सीख जाओगे कि कॉमन फैक्टर से फैक्टराइजेशन कैसे किया जाता है। तुम चाहो तो शुरू का और लास्ट का एग्जाम्पल भी देख सकते हो। यहाँ पर फैक्टराइजेशन करने का और एक मेथड है, इसे भी देखो कि ये मेथड कैसे काम करता है, किस किस नंबर में ये मेथड को अप्लाई करते हैं। देखो इसका भी एक स्टार्टिंग का एग्जाम्पल देख लो और लास्ट का एक एग्जाम्पल देख लो। ये सब चीज़ अगर तुम देख लोगे ना तो एक्सरसाइज का 90% क्वेश्चन तुम बना लोगे। हमारा आदत क्या है, सीधे एक्सरसाइज में चले जाओ। देखो यहाँ पर ये एक्सरसाइज खत्म हुआ, उसके बाद यहाँ पर और एक फैक्टराइजेशन करने का मेथड है, इधर और होगा। ऐसा ही बुक में जो भी इम्पोर्टेंट होता है ना भाई, उसे बोल्ड लेटर में लिखा हुआ रहता है, बा ऊपर ऊपर से ही पता चल जाता है कि ये इम्पोर्टेंट है, इसे एक बार देख लेना चाहिए। देखने में कितना टाइम लगेगा भाई, मुश्किल से अगर तुम देखोगे ना तो वही 15-20 मिनट लगेंगे। 15-20 मिनट देख लो, एग्जाम्पल सबको देख लो कि कैसे ये सब हुआ है, उसके बाद एक्सरसाइज में उतरो, आराम से बनाओ, सब बन जाएगा। चलो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ क्या क्या करना है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को पढ़ना है, उसके बाद उसका एग्जाम्पल देखना, एग्जाम्पल का सिर्फ क्वेश्चन देखना, आंसर अपने से सॉल्व करने का कोशिश करना, एक दो का सॉल्यूशन देख लेना लेकिन अगला एग्जाम्पल को अपने से सॉल्व करने का कोशिश करना। ये सब 15-20 मिनट में हो जाएगा। उसके बाद आराम से एक्सरसाइज बनाते रहो, पीछे देखने का ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा भाई। हमारा टाइम ना पीछे देखने में ही वेस्ट हो जाता है। जब हम लोग एक्सरसाइज में फंसते हैं तो हम लोग पीछे देखते हैं, उसी में हमारा टाइम वेस्ट होता है। अच्छा, इतना करोगे ना तो तुम्हारा एक्सरसाइज का 90% क्वेश्चन बन जाएगा, लेकिन 10% क्वेश्चन छूट जाएगा, वो नहीं बनेगा। तो उसको बनाने के लिए तुम एक्सरसाइज के बाद हिंट रहता है उसको देखो। यहाँ पर रुको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर देखो हिंट है, एक्सरसाइज हुआ उसके बाद नीचे आंसर दिया हुआ है, उसके बाद में हिंट है। तो उस हिंट को देख के तुम उसको बना सकते हो। यार RS aagarwal का सॉल्यूशन वाला ऐप आता है वो, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। ये मत सोचना कि मैं उसका प्रचार कर रहा हूँ, नहीं नहीं, ये मैं तुम्हारे लिए बता रहा हूँ। भाई मैं एक चीज़ के लिए तुम्हें मैं सावधान करना चाहता हूँ। देखो यार, हम में से अधिकतर लोगों का यही सोच रहता है कि भाई एक बार RS aagarwal बना लो उसके बाद तो हर क्वेश्चन बन जाएगा। भाई ये गलत फहमी में कभी मत रहना यार। जब तुम इधर से बनाते जाते हो ना तो पीछे का चीज़ भूलते जाता है। हाँ भाई मैं सच कह रहा हूँ। इसीलिए क्या करना, अभी तो तुम बनाना स्टार्ट ही किए होगे तो जो जो क्वेश्चन थोड़ा टफ लग रहा है, थोड़ा हार्ड लग रहा है, उस क्वेश्चन में गोल कर देना। जो जो क्वेश्चन आसानी से बन जा रहा है उसको छोड़ देना, लेकिन जो जो क्वेश्चन थोड़ा दिक्कत कर रहा है, थोड़ा टफ टाइप का लग रहा है, उसको गोल कर देना। उसके बाद 15 दिन ती एक महीना में उसका रिवीजन करना। रिवीजन करना तो वही गोल किया हुआ क्वेश्चन को का ही रिवीजन करना। ऐसा नहीं कि आसान क्वेश्चन को बनाने लग जाओ, वैसे में तुम्हारा टाइम वेस्ट होगा। गोल किया हुआ क्वेश्चन को बनाना, तुम्हारा रिवीजन हो जाएगा। यार तुम चाहो तो चैप्टर खत्म होने के बाद एक समेरी वाला पार्ट रहता है, उस समेरी वाला पार्ट को भी तुम देख सकते हो। वहाँ चैप्टर का निचोड़ रहता है, उसको भी देख सकते हो। और उसको हालांकि शुरू का ही मेन पॉइंट को देखना ज़्यादा अच्छा रहता है भाई।
यार अगर तुम अभी तक वीडियो में रुक गए हो ना तो एक इम्पोर्टेंट चीज़ मैं तुम्हें बताने वाला हूँ। देखो यार, कुछ क्वेश्चन होते हैं ना जो कि इम्पोर्टेंट होते हैं, मतलब क्वेश्चन के बगल में Cbse 2008 2009 ऐसा लिखा हुआ रहता है, वो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होता है भाई, वो क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ रहता है। Cbse 2017 2019 ऐसा लिखा हुआ रहता है, मतलब Cbse के उस साल में वो क्वेश्चन आया रहता है, तो उस क्वेश्चन को ज़्यादा ध्यान देना, उस क्वेश्चन को सॉल्व करने का कोशिश करना। तो दोस्तों I hope तुम्हें समझ में आ गया है कि कम टाइम में Rs aagarwal को सॉल्व कैसे करें, टाइम कैसे बचाएं। यार वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और अपने दोस्तों तक ये वीडियो को भी शेयर कर दो ताकि उन्हें भी ये बढ़िया इन्फॉर्मेशन पता चल सके। तो चलो फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में, बाय।